नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए JTET यानी JHARKHAND शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो आपको बताते चले, यदि आप JTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, एक से पाँच के शिक्षक हैं या छः से आठ के शिक्षक हैं और आपका सब्जेक्ट गणित के रूप में है, तो गणित में देखिए एक से पाँच शिक्षक के लिए तीस प्रश्न आएंगे। तो आप तीस में तीस लाने के लिए आप हमारे साथ अवश्य जुड़ जाइएगा, क्योंकि आपको हम बता देते हैं परीक्षा का फॉर्म यहाँ पर भराना शुरू हो गया है, परीक्षा का डेट भी आ गया है, ठीक है। तो अब रही बात कि इसमें हम कैसे तैयारी करें कि अच्छे मार्क्स आए, तो देखिए बहुत से चैनल है, बहुत से किताबें भी आ चुकी है जो आपको यहाँ दिग्भ्रमित कर रहा है, तो आप दिग्भ्रमित नहीं होंगे। आपको हम बता देते हैं, आप J C E R T text book, J C E R T text book जो जैक की किताब है, उससे पढ़ना कभी भी नहीं भूलिएगा, क्योंकि सारा प्रश्न वहीं से फंसेगा, ठीक है। तो हम आपके लिए देखिए J C E R T text book का सिक्स टू टेन तक का, सिक्स टू टेन तक का मिनिमम यहाँ पर आपको हम कंप्लीट करवा रहे हैं, जिससे आपका लगभग यहाँ तीस जो प्रश्न है उसमें पच्चीस प्रश्न आपका यहाँ से आने की संभावना रहेगी। तो आप सभी J C E R T text book से यहाँ पर math का क्लास करना कभी भी नहीं भूलेंगे। जिनको अभी मिले आप क्लासेज ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको यहाँ सारा क्लासेज जो है J C E R T JAC की किताब से करवाया जा रहा है, जो कि जैक, जैक के द्वारा ऑथेंटिक किया गया है। तो आप सभी JTET परीक्षा में अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं, परचम लहराना चाहते हैं, तो आप यहाँ से जुड़ेंगे, ठीक है। देखिए आपके लिए एक ऑफर चलाया गया था, आपको एक प्रथम सौ विद्यार्थियों के लिए उसको दो सौ किया गया था, उसका भी देखिए अब सीट फुल हो गया है। अब एक से पाँच को शिक्षक में यदि आप जुड़ना चाहते हैं तो सात सौ रुपये लगेंगे, और छः से आठ के भी शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए जुड़ना चाहते हैं तो अब आपको सात सौ रुपये लगेंगे। इसलिए आप अब जल्दी करेंगे, नहीं तो यह फी बढ़ करके आपको एक हज़ार हो जाएगी। तो आप जल्द से जल्द जुड़ेंगे और तैयारी शुरू कर देंगे, क्योंकि आपका परीक्षा बहुत ही नज़दीक है, विलंब नहीं करेंगे। तो आप सभी अभी के अभी देख के जुड़ जाइएगा। मोबाइल नंबर आपको दिया गया है, वहाँ से आप नोट कर लेंगे और तैयारी।
देखिए हम आपके लिए क्लास सिक्स का एक्सरसाइज तेरह, क्लास सिक्स का एक्सरसाइज तेरह जो वृत्त से संबंधित प्रश्न है उसको हम लोग यहाँ पर कवर अप करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम आपको जे सी ई आर टी का क्लास बाय क्लास वीडियो दे रहे हैं, क्लास बाय क्लास उसका चैप्टर पर आधारित प्रश्न आपको करवा रहे हैं। जितना जे सी ई आर टी में है बस उतना ही उस चैप्टर में हम दे रहे हैं, उससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं दे रहे हैं। और आपका जो है यहाँ पर सारा प्रश्न कहाँ से छपने वाला है, तो आपका प्रश्न छपेगा जे सी ई आर टी से ही छपेगा, ठीक है। तो आप सारे प्रश्नों को एक बार देखना नहीं भूलिएगा, सारे प्रश्नों को देखते चलिएगा, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न है, किसी वृत्त में कितने केंद्र होते हैं? आपको बताना है कि किसी वृत्त में कितने केंद्र होंगे, एक, दो, तीन या अनंत। ये प्रश्न पंजाब टेट में एक बार पूछा गया है, सीजी टेट में एक बार पूछा गया है और यूपी टेट में पांच बार पूछा गया है, ठीक है, ऐसा देखा गया है। अब देखिए तो किसी वृत्त में कितने केंद्र होते हैं आपको बताना है, ठीक है। देखिए अगर एक वृत्त हम खींचेंगे, एक वृत्त, तो इसको मान लीजिए कि इस केंद्र से होगा, तो इस केंद्र से लेकर के यहाँ तक एक नोक होगा, इसको मिला करके हम खींचेंगे, ठीक है। तो किसी वृत्त में अगर केंद्र होगा तो कै गो होगा, एक ही होगा, ठीक है। अगर केंद्र अलग अलग होगा तो वृत्त अलग अलग होगा, ठीक है। तो किसी वृत्त में अधिकतम कितने केंद्र होते हैं, एक वृत्त में एक ही केंद्र होगा जिससे खींचा जाएगा, वो वृत्त का बीचों बीच में स्थित भाग होता है, उसी को वृत्त का केंद्र कहते हैं, ठीक है। तो यानी एक वृत्त है, एक वृत्त है, उसका बीच सेंटर ये है, तो इसी को हम लोग सी लिखेंगे या इसी को हम लोग सेंटर लिखेंगे या इसी को हम लोग केंद्र कहेंगे, ठीक है। तो वृत्त के बीचों बीच भाग में केंद्र होता है। क्लियर हो गया होगा। तो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक वृत्त में कितनी त्रिज्याएं होती है, एक वृत्त में कितनी त्रिज्याएं खींची जा सकती है आपको बताना है, ठीक है। जैसे देखिए एक वृत्त है, एक वृत्त है, इसमें केंद्र से, इसमें केंद्र से लेकर के परिधि, परिधि मतलब ये सब बिंदु, अगर ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है, ये परिधि पर का बिंदु। तो किसी वृत्त के केंद्र से परिधि तक, वृत्त के केंद्र से परिधि कही, परिधि तक खींची गई रेखा को हम लोग क्या कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं। हम लोग की किसी रेखा को क्या कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं, आर कहते हैं, इसी को रेडियस कहते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो सकता है, तो ये देखिए अनंत हो सकता है। ये कितना हो सकता है, अनंत हो सकता है, अनंत, इसकी गिनती नहीं की जा सकती है, ठीक है। तो किसी वृत्त में त्रिज्याओं की संख्या कितनी हो सकती है, अनंत हो सकती है। त्रिज्या कौन होता है, तो वृत्त का बीचों बीच भाग जिसको केंद्र कहते हैं, केंद्र से परिधि तक, ये, ये जो बाहरी भाग है ये परिधि है, तो वृत्त के केंद्र से परिधि तक खींची गई रेखा को त्रिज्या कहते हैं। और त्रिज्या की संख्या कितनी होती है, अनंत होती है, इन्फिनिटिव होती है, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर डी हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। यह प्रश्न आपका सीजी टेट में दो बार आया है और यूपी टेट में तीन बार आया है और पंजाब टेट में एक बार आया है, ठीक है। तो सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में जुड़े प्रश्न और जुड़े यहाँ पर सारी बातों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। एक वृत्त में कितने व्यास होते हैं, एक वृत्त में कितने व्यास होते हैं, ठीक है। व्यास किसको कहते हैं, तो वृत्त के केंद्र से, वृत्त के केंद्र में वृत्त के परिधि तक, वृत्त के परिधि तक बीचों बीच, वृत्त के केंद्र से परिधि तक बीचों बीच खींची गई रेखा को व्यास कहते हैं, ठीक है। बीचों बीच खींची गई रेखा को व्यास कहते हैं। तो मान लीजिए हम वृत्त के केंद्र के बीचों बीच से ही खींची गई रेखा व्यास होगा, ये भी रेखा व्यास होगा, ये भी रेखा व्यास होगा, ये भी रेखा व्यास होगा। तो व्यास की संख्या कितनी हो जाएगी, डायमीटर की संख्या कितनी हो जाएगी, तो यह भी अनंत ही हो जाएगा, इन्फिनिटिव हो जाएगा, ठीक है। व्यास किसको कहते हैं, एक बार देखेंगे हम लोग। वृत्त का ये केंद्र है, वृत्त का परिधि से, वृत्त का परिधि से केंद्र से होकर के गुजरने वाली रेखा, वृत्त की परिधि के केंद्र से होकर के गुजरने वाली ये रेखा को वृत्त का व्यास कहते हैं। तो इसकी संख्या कितनी हो सकती है, तो एक ये भी व्यास होगा, एक यह भी व्यास होगा, क्योंकि यह वृत्त के केंद्र से होकर के खींची गई रेखा, वृत्त के परिधि के दोनों ओर जो केंद्र से रेखा गुजरती है उसको वृत्त का व्यास कहते हैं। वृत्त के केंद्र से परिधि के दोनों ओर गुजरने वाली रेखा व्यास कहते हैं, तो इसकी संख्या भी अनंत हो जाएगी, ठीक है। तो राइट आंसर कितना हो जाएगा? अनंत हो जाएगा, यानी डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को क्या कहते हैं? वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को क्या कहते हैं? आइए जानते हैं जीवा क्या होता है। मान लीजिए एक वृत्त है, ठीक है, वृत्त में परिधि के दो किनारों को, तो एक किनारा ये है, एक किनारा ये है, दो किनारों को मिलाने वाली रेखा को वृत्त की जीवा कहते हैं। अगर ये ए और बी है, पहला किनारा ए और बी, तो ए बी जीवा है। अगर यहाँ पर सी और डी है तो सी और डी भी जीवा है। अगर यहाँ पर ई और एफ है तो वृत्त के परिधि के दोनों किनारों को मिला रहे तो ये भी जीवा है। लेकिन पूछा वृत्त की सबसे बड़ी जीवा कौन कहते हैं, तो सबसे बड़ा कौन होगा? जो वृत्त के केंद्र से होकर के गुजरता है, ठीक है। वृत्त के केंद्र से जो होकर के गुजरता है उसको क्या कहते हैं? अभी ही आपको बताएं तो उसको हम लोग कहते हैं व्यास। यानी किसी वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को हम क्या कहेंगे? तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को हम लोग व्यास कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यास कहते हैं। क्लियर हो गया होगा, राइट आंसर इसका सी हो जाएगा। त्रिज्या और व्यास में क्या संबंध है? त्रिज्या और व्यास में क्या संबंध है, समझिएगा, देखिएगा यहाँ पर ये त्रिज्या ये है, वृत्त के केंद्र से परिधि के एक किनारे, किसी एक किनारे की ओर खींची गई रेखा को त्रिज्या कहते हैं। और वृत्त के केंद्र से दोनों किनारे तक मिलाने वाली रेखा को व्यास कहते हैं। ये पूरे भाग को, ये पूरे भाग को डी कहेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक यदि आर है तो ये वृत्त का केंद्र से इधर भी परिधि तक को क्या कहेंगे? आर कहेंगे, और ये पूरे भाग को डी कहेंगे। तो डी बराबर मेरा कितना हो जाएगा? तो डी अगर ये ओ है, ये ए है, ये बी है, तो ए बी क्या चीज़ है? व्यास है। ओ ए क्या चीज़ है? त्रिज्या है। ओ बी क्या चीज़ है? त्रिज्या है। तो यहाँ पर D A B, A B D है, डी बराबर क्या हो जाएगा? तो आर इधर वाला भी आर हो जाएगा और इधर वाला भी आर हो जाएगा आर, ठीक है। तो डी बराबर आर और आर को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? टू आर, ठीक है। यानी व्यास जो होता है वो क्या होता है? त्रिज्या का दुगना होता है। व्यास क्या होता है? त्रिज्या का दुगना होता है, याद रखिएगा। यानी व्यास बराबर ये डी बराबर कितना हो जाएगा? टू आर, एक आंसर होगा। तो डी बराबर जब टू आर होगा तो आर बराबर कितना होगा? तो व्यास होता है त्रिज्या का दुगना, तो त्रिज्या क्या हो जाएगा? व्यास का आधा, आर बराबर डी बाई टू। तो ये दोनों सूत्र ही इसमें काम करेगा। देखते हैं कौन कौन सूत्र दिया है। तो यहाँ पर दिया है डी बराबर टू आर, क्या दिया है? डी बराबर टू आर, ये भी सही है। और यहाँ पर दिया आर बराबर डी बाई टू, ये भी सही है, ठीक है। तो ये दोनों सही है, राइट आंसर दोनों है। ऑप्शन यहाँ पर बी और सी दोनों चला जाएगा, ठीक है, हाँ, दोनों चला जाएगा। अगला है छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का व्यास क्या होगा? छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का व्यास क्या होगा? तो वृत्त का व्यास यानी डी बराबर कितना होता है? टू आर होता है।
हाँ, वृत्त का व्यास जो होता है क्या होता है, त्रिज्या का दुगना टू टू आर, तो टू इंटू आर, आर कितना है छः सेंटीमीटर, तो टू इंटू छः सेंटीमीटर कितना हो जाएगा बताइए, बारह सेंटीमीटर। यही इसका राइट आंसर हो गया, यानी राइट आंसर इसका सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, एक वृत्त जिसका व्यास बयालीस सेंटीमीटर है उस वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी, ठीक है। वृत्त का व्यास बयालीस सेंटीमीटर दिया है तो डी बराबर कितना दिया है, बयालीस सेंटीमीटर, तो उसकी त्रिज्या कितनी होगी ना। तो हम लोग के पास फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला था, डी बराबर कितना होता है टू आर, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, <coughs> आर बराबर हो जाएगा देखिए डी बाई टू हो गया, ठीक है। डी कितना है आपके पास, देखिए व्यास दिया हुआ मतलब डी दिया हुआ है, डी आपका है देखिए बयालीस और बट्टा टू कर दीजिएगा, टू से ये बयालीस कट जाएगा कितना बार में, इक्कीस बार में। तो यहाँ पर आपका क्या निकल रहा है, आर निकल रहा है, तो आर क्या आ रहा है इक्कीस सेंटीमीटर, इक्कीस सेंटीमीटर आपका किसमें है, डी में है, तो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। बाकी सॉल्यूशन यहाँ किया हुआ है, ठीक है। अगला देखिएगा, एक वृत्त जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है उस वृत्त की परिधि ज्ञात करें। एक वृत्त जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है उस वृत्त की परिधि ज्ञात करें, ठीक है। तो देखिए वृत्त की परिधि होता क्या है, वृत्त का परिधि किसको कहते हैं, तो वृत्त के चारों तरफ से खींची गई रेखा, एक वृत्त है, ये चारों तरफ से जो एक चक्कर लगाने में तय की गई दूरी है, वृत्त को एक चक्कर लगाने में तय की गई दूरी है, उसी को हम लोग वृत्त की परिधि कहते हैं। उसी को क्या कहते हैं, वृत्त की परिधि कहते हैं, ठीक है। तो वृत्त की परिधि बराबर क्या होता है, इसका सूत्र होता है वृत्त की परिधि बराबर होता है टू पाई आर, ठीक है। तो टू पाई का मान कितना हो गया, बाईस बट्टे सात हो गया, इंटू are, तो त्रिज्या कितना दिया हुआ है, सात दिया हुआ सात, सात सात कट गया, तो बाईस दूनी कितना हो गया, चौवालीस सेंटीमीटर, यही हमारा हो गया राइट आंसर, ठीक है। चौवालीस सेंटीमीटर यही हमारा हो गया राइट आंसर, तो ए ही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, एक वृत्त जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है उस वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करें। एक वृत्त जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है उस वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करें, ठीक है। तो वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र याद रखिएगा, क्या याद रखिएगा, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है देखिए पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। अब देखिए तो पाई का मान कितना हो गया, बाईस बट्टे सात होता है, और आर स्क्वायर, तो आर कितना दिया है, सात दिया है, तो आर स्क्वायर, तो आर मतलब दो बार लिखेंगे तो आर स्क्वायर मतलब सात का स्क्वायर, तो सात गुने सात, सात से सात कट गया, बाईस सत्ते कितना हो गया, दो सत्ते चौदह हो गया, दो सत्ते चौदह और एक पंद्रह, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर इसका राइट आंसर हो गया, बी हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, एक वृत्त का व्यास 22 सेंटीमीटर है, उस वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी, ठीक है। तो त्रिज्या बराबर क्या होता है, याद रखिएगा, त्रिज्या जो होता है व्यास का आधा होता है, तो आर बराबर डी बाई टू होता है। तो व्यास देखिए कितना दिया हुआ है, तो आर बराबर डी बाई टू, डी कितना दिया है बाईस, तो बाईस बट्टे दो, दो से कितना हो जाएगा ग्यारह, आर बराबर हो जाएगा ग्यारह सेंटीमीटर, यही हो जाएगा आंसर, ठीक है। ग्यारह सेंटीमीटर बी में है तो बी ही इसका आंसर हो गया, क्लियर। अगला देखिएगा, एक वृत्त की त्रिज्या 24 सेंटीमीटर है, उस वृत्त का व्यास ज्ञात करें। एक वृत्त की त्रिज्या 24 सेंटीमीटर, उस वृत्त का व्यास ज्ञात करें। तो व्यास जो होता है क्या होता है, त्रिज्या का दुगना होता है, यानी डी बराबर टू are होता है। तो डी बराबर टू इंटू आर, आर कितना है 24 है, तो 24 सेंटीमीटर कर दीजिएगा, और 24 दूनी 48, यानी हो गया 48 सेंटीमीटर, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला है, एक वृत्त की त्रिज्या 14 सेंटीमीटर है, उस वृत्त के चारों ओर एक परिक्रमा करने का माप बतावें। तो वृत्त के चारों ओर, अगर ये वृत्त है, इस वृत्त के चारों ओर एक परिक्रमा हम करेंगे तो एक परिक्रमा को ही हम लोग यहाँ पर कहेंगे क्या चीज़, वृत्त की परिधि कहेंगे। एक परिक्रमा करने में जो लगता है उसको वृत्त की परिधि कहते हैं, उसी को वृत्त का परिमाप भी कहते हैं। वृत्त की परिधि कह लीजिए या वृत्त का परिमाप कह लीजिए। तो वृत्त की परिधि या वृत्त का परिमाप बराबर होता कितना है, तो टू पाई आर होता है। अब देखिएगा टू पाई के लिए ले लीजिएगा बाईस बट्टे सात इंटू आर, ठीक है। तो आर का मान कितना है, चौदह सेंटीमीटर है ना। तो काटिएगा तो आर सात दूनी चौदह हो गया, बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस दूनी अट्ठासी, अट्ठासी सेंटीमीटर, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठासी सेंटीमीटर सी में है तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इस तरह से वृत्त से संबंधित जितने प्रश्न इस क्लास सिक्स में आए थे वो आपको हम बता दिए हैं। अभी वृत्त से जो है क्लास सेवन में इससे बड़े-बड़े प्रश्न आएंगे, क्लास एट में इससे भी बड़ा, क्लास नाइन में इससे भी बड़ा। तो छोटे-छोटे प्रश्न से हम बड़े-बड़े प्रश्न की चैप्टर बाय चैप्टर डेली करते चलेंगे। तो आप सभी जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा, देखते रहिएगा और सारी क्लासेस को ज्वाइन कर लीजिएगा। धन्यवाद।